जल मिशन योजना के तहत योजना के ट्रेकर ने ग्रामिनों को समझाया कि पानी का संरक्षन कैसे करना और क्यों शुद्ध जल को ही पीना चाहिए जल मिशन योजना के तहत योजना के ट्रेनर ने बिजोरी गाउं के लोगों को समझाया कि पानी को बचाना है और स्वच्छ जल का उप्योगी करना है अपने प्रिस्किशन के बारे में ट्रेनर राजेश ने बताया कि हमने बिजोरी गाउं का दौरा किया और वहाँ लोगों को जल्द स्रक्षन को लेकर प्रिवित और प्रिश्चिक्षित किया। 15 अगस्त को प्रदानमंतरी नरेत मोदी ने शपत ली थी कि देश के हर घर में नलजय जोजना से पानी मिलेगा। और प्रितिक व्यस्ती को इस जोजना का लाब मिलेगा। इसी के तैथ हर घर शुद्ध पीजल की वस्ता कराई जा रही है। ग्राम पंचायत के सहयोग से सभी गाहों का अंदिरिक्षन किया जा रहा है। और ग्राम वाक्षियों को शुद्ध पानी पीने के लिए प्रिरित किया जा रहा है। आप सभी आदर्णियों को सादर नमस्कार। मैं राजिस्तिवारी, मास्टर टेनर। जल्जीवन मिशन के एक मैत्तपूर्ण प्रसिक्षन में ग्राम उत्योग संस्तान मंडला के विशेस प्रयोजन में इस कालक्रम का आयोजन तामिया में किया गया है। जिसमें आज हम लोगोंने पियारे पार्टिसेपेट्री डियूरल अप्रेजल के तहत ग्राम विजोरी में ग्राम पंचायत बवन में 71 सभी प्रतिभागियों को किया है। और यहां पर हमने ग्राम का व्रमन किया जिसमें हमारे सरपंच महुदय प्रतिती जी का भी विशेस सहयोग रहा है। और इस मूल रूप से इस प्रसिक्षन का जो उद्देश है। अरे माननिये प्रतानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 15 अगर्ष 2019 को लाल किला की प्राचीर से संपूर्ण देशबासियों के साथ आवहन किया था कि हर घर नल्जल योजना प्रतेक व्यक्षि के लिए लावप्रद हो प्रतेक व्यक्षि सुझल और सच जल का उप्योग कर सकें। और सबसे महतबूल बात कि हम प्रत्यक गाउं में हमारे देश के प्रत्यक गाउं में प्रत्यक व्यक्ति के लिए प्रत्यक नागरिक के लिए सुजल और सुच्छ पेजल की गवस्ता कर सके वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और ख कर लिव